दिल्ली यूनिवर्सिटी के दयाल सिंग कॉलेज इविनिंग का नाम अब वंदे मातरम कॉलेज हो गया है। के भाचपर नेता सुब्रमनियम स्वामी ने नेशनल हराड में जो केस दर्श किया है उसमें वो जानबूश कर देरी कर रहे हैं। सोनिया रहुल और चार अन आरोपी कॉंग्रिस नेताओं ने ये बात सुब्रमनियम स्वामी के आविदन के जवाब में कही जिन्हों ने अपने दोवारा दाएर विबन दस्तावेजों को सुएकार किये जाने या इसे नकारने की मांग की थी। कॉंग्रिस के नेताओं ने कहा कि शिकायत करता दोवारा दाएर आविदन में कई खामिया है और इसे शुरू में ही खार्च किया जाना चाहिए। अजालत अब इस मामले में 20 जनवरी को सुनवाई करेगी। कि उन्होंने ग्रेटर कलाश निवासी व्यापारी अशोग गुपता से पांच करोड़ रुपए की जवरन वसूली की मांग की थी। अवैत शराब बिक्री को लेकर दिल्ली महला आयोग ने पुलिस प्रशासन और आबकारी विभाग को नोटिस बेजा है। आयोग पिछली कुछ दिनों से लगाताज शहर के इन दोनों अलाकों में और चक निरिशन कर रहा है। दिल्ली उचे नियारे ने कहा है कि डीडिये दिल्ली में अपनी जमीन को सुरक्षित रखने में असबल रहा है। अदालत ने इसके साथ ही उसे भूमी पर बंदन नीतियों के निर्मान तथा सारजनिक भूमी से अते करमना हटाने के लिए एक एकाई बनाने का निज़ेश दिया। अदालत ने कहा कि ये काई डीडिय की भूमी प्रिबंदन नीतियों की निगरानी करे और जब कभी भी जरूत हो तब सुरुष्चित करे कि अदालत का आदेश नागू हो और वो अनसभी पहली हो की भी निगरानी करे मुंबई के वेस्टन रेलवे लोकल ट्रेन रूट पर गोरे गाउं और मलाट के बीच तीन मैलाओं की ट्रेन की चपेट में आने से मौत हो गई ये मैलाएं पट्रियों पर काम खत्म करने के बाद इस्टेशन की तरफ जा रही थी कि दुनों तरफ से ट्रेने आने लगी और हर बड़ी में बांदरा इंडॉर्ट ट्रेन की चपेट में आ गई और इनकी मौके पर ही मौत हो गई मौंबई की पास कल्यान में एक विधायक को सुरेश पुजारी के नाम पर पचास लाग रुपए का हफ्ता देनी की धमकी मिली है विधायक गणपत गाईगवार्ड ने इसकी शिकायत एंटी एक्स्टॉशन सेल में दश करवाई है शिकायत में कहा गया है कि फोन करने वाले ने अपना नाम सुरेश पुजारी बताते हुए पचास लाग रुपए मांगे और नहीं देने पर पूरे परिवार को मारने की धमकी थी मुंबई की सेंट्रल रेलेवे डूट पर ठाने और एरोली की बीच नया स्टेशन बनेगा इस स्टेशन का नाम दिगे होगा और इसे बनाने में एक सो साथ करोड रुपए का खर्चा आएगा इस इस्टेशन के बनने के बाद मुंबई में सेंट्रल रेलेवे की लोकल ट्रेन सेवा के 77 इस्टेशन हो जाएंगे मुंबई में जजर इमारतों को रीडेवलफ करने के लिए BMC नई पॉलिसी ला रही है इसके चलते पुरानी और जजर इमारतों का पुरान विकास आसान हो जाएगा मुंबई में तकरीबर 30,000 जजर इमारते हैं हाली में जजर इमारतों के ढहने से हुए हाथसों के मदर रज़र BMC नई पॉलिसी ला रही है माराश के दुले जिले के शिरपुर में हाफता नहीं देने पर दो वैपारियों को जलाने की कोशिश की गई आतिश जैन और विकास जैन नाम के दो वैपारी भाई अपनी दुकान बंद करने के बाद जा रहे थे कि रास्ते में दो वैप सवारों ने उनकी वैप रुगवाई और बोतल से पेटरोल फेका दोनों भाईयों ने किसी तरह भाग कर अपनी जान बचाई